गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा और welcome है आपका संडे गार्डन ओवरव्यू में। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इन पर्सलेन के फूलों के साथ। तो कुछ कुछ फ्लावरिंग हो रही है और कभी तो बिल्कुल एक भी फूल नहीं लगता, पता नहीं क्यों। और बाकी सब लोगों से जब मैंने पूछा तो उनके भी यहाँ यानी ज़्यादा टेम्परेचर के कारण शायद होगा, क्योंकि मैंने इन्हें पूरी सनलाइट में रखा था, लेकिन इन पे कुछ असर नहीं हुआ और फ्लावरिंग आप देख रहे हो कभी होती है कभी नहीं होती। तो ऐसा तो कभी नहीं हुआ मेरे साथ, यानी पिछले साल भी मैंने लगाया था और पिछले पुराने वीडियोस में आप देख सकते हैं कि पूरी फ्लावरिंग यानी पूरा गमला फूलों से भरा हुआ था। तो पता नहीं ये क्या हुआ। और जैसे मैंने कहा कि मेरे यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम शुरू है तो मुझे कुछ इन पर ज़्यादा करने का टाइम भी नहीं मिला। और अभी यानी सात बजे ही सब लोग आ जाते हैं, अपना काम शुरू कर देते हैं, उस वजह से मैं ज़्यादा वीडियोज़ भी नहीं डाल पा रही हूँ। तो देखती हूँ कब तक होता है पूरा और फिर आपके साथ यानी ज़्यादातर वीडियो में टच रहूँगी। तो इस तरह से आज का जो वीडियो है वो संडे गार्डन ओवरव्यू है। तो इन तपती समर में मैंने सारे प्लांट एक जगह पे रख दिए हैं। जैसे मैंने कहा था कि अभी जगह कुछ बची नहीं है, सिर्फ बीच में चलने के लिए जगह है और बाकी सब तरफ आपको प्लांट ही प्लांट दिखाई देंगे। तो ऐसे कुछ कलर खिल रहे हैं इसमें पर्सलेन में। और यहाँ पे ये जो पीछे वाला जो शेड है वो मैं निकाल लेती हूँ, उसे पर्दों की तरह रखा है तो वो जो ग्रीन नेट है वो हटा देती हूँ। उसके बाद ये बहुत ज़्यादा धूप होने पर वो लगा लेती हूँ। तो ये अडेनियम का प्लांट है जो मैंने ऑनलाइन परचेस किया था। इस पर ये तीसरा फूल है और बाजू में देख सकते हैं कि तीन तीन कलियाँ इस पर बनी हैं और भी छोटी छोटी कलियाँ इस पर बन रही हैं। तो इस तरह से मैंने ये प्लांट मंगाए थे ऑनलाइन से। और ये मेरे विंका, अभी इनको कुछ फर्टिलाइज़र में मुझे डालना नहीं हो रहा है क्योंकि जगह ही नहीं जैसे बची है कहीं पे भी प्लांट रखने के लिए, पैर रखने के लिए। तो इनकी सभी पौधों की तरफ थोड़ा सा मैं यानी मेरा ध्यान नहीं देना हो रहा है। और ये मिर्च के प्लांट है, येलो मिर्च है ये, तो ये भी अच्छे से अभी चल रही है। और ये एक नया फूल, यानी सभी कलर है मेरे विंका में, लेकिन ये वाइट नहीं था तो ये खिल चुका है। और ये मैंने आपके साथ ही सीडलिंग की रिपोर्टिंग की थी। ये मैरीगोल्ड के प्लांट है। और ये देखिए, ये चित्रक के प्लांट में अभी फिर से फ्लावरिंग शुरू हो गई है। और ये मेरा वेरिगेटेड पर्सलेन, तो इस तरह से ये सारे प्लांट मैंने यहाँ पे रखे हुए हैं। देखिए पूरा जंगल लुक दे रहा है, यानी सभी तरफ बिल्कुल एक जगह पे प्लांट। और ये एप्पल यानी गोल्डन एप्पल का प्लांट है जो मैंने अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाई थी, तो मैंने इसे रिपोर्ट कर दिया है। तो देखिए ये अच्छे से अभी इसको तीन चार दिन हो गए शायद। और ये स्टार फ्रूट का प्लांट है, तो मैंने ये आठ इंची या सात इंची गमला है, उसमें मिट्टी के गमले में ये लगाए हैं। और ये मेरे देखिए इसे हम यानी ये जो बेल है, ये इसे हम राक्षस बेल कहते हैं। तो क्या होता है कि जैसे ये बेल आपके पौधे पे आ जाती है, येलो कलर की ये होती है और किस तरह आती पता नहीं, वो फैलती जाती है और पूरे प्लांट को डाई करती है। तो इस तरह से ये सारे मेरी रेन लिलीज़ है। तो मुझे लगता है अभी मैंने काउंट नहीं किए, फिर भी मेरे पास पचास कलर की अभी वैरायटी आ गई है और सभी मैंने ऑनलाइन परचेज़ की है। तो इसका एक स्पेशल वीडियो बनाऊँगी जिसमें इसके फ्लावर के कलर और ये हाइब्रिड वैरायटी है तो इसमें बहुत सारे इतने प्यारे कलर होते हैं जो आपने कभी नहीं देखे और मैंने भी नहीं देखे थे। और यहाँ पर मैंने लगाई है सब, सभी एमरिसिस लिली, एमरलिस लिली सॉरी, तो ये ये भी अच्छे से ग्रोथ कर रही हैं, देखिए। और ये मैंने अर्बन गार्डन सीड से मंगवाई थी। यानी मुझे कुछ दो सौ बीस रुपये का ये पूरा दस फ्लावर का ये था, ऑफ़र में था तो लिया था। और ये मेरी देखिए यहाँ पर ये देखिए अबोली का प्लांट जो बहुत अच्छी तरह से ब्लूम कर रहा है और जिसकी ये जो कलियाँ हैं, यानी ये जो सीड स्पॉट है ये मैं तोड़ लेती हूँ क्योंकि इससे क्या होता है फ्लावरिंग ज़्यादा नहीं होती और पौधा जो है वो सीड्स बनाने में लग जाता है। तो इस तरह से जब भी आपको वक्त मिलता है तो इसे आप कट कर दीजिए। और देखिए ये बहुत ही प्यारा कलर है। तो अभी तो इन पे यानी साल भर फ्लावरिंग होती है। इस तरह से अगर आप इसकी सीड्स कट कर देते हो तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करता है और बहुत क्वांटिटी में फ्लावरिंग देता है। तो ये हुआ एक प्लांट। और चलिए एक मैं आपको एक सरप्राइज़ और बहुत ही मिरेकल वाली बात बताती हूँ। तो ये देखिए ये येलो कलर के सीड्स थे जो मैंने दूसरे पॉट में लगाए थे और ये आपके साथ शेयर किया था और इसकी रिपोर्टिंग का भी वीडियो मैंने शेयर किया था। लेकिन फिर बाद में क्या हुआ, देखिए ये तीनों यानी येलो ही कलर की मैंने लगाई थी और ये अलग कलर उसमें निकल आया है। तो जिसे मैं ढूंढ रही थी ऑरेंज कलर, और मैंने अपने एक अबोली का जो स्पेशल वीडियो है उसमें बताया था कि मैं ये कलर का प्लांट ढूंढ रही थी और मैं कितने दूर तक इस प्लांट को लेने के लिए गई थी। लेकिन देखिए अपने आप ये कैसे इसमें निकल आया ये मुझे भी नहीं पता चल रहा है। और मुझे दिल्ली बहुत ही ख्वाहिश थी इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड करने की, क्योंकि मेरे पास दो कलर तो थे लेकिन ये ऑरेंज वाला मुझे चाहिए था। और ये देखिए अबोली कलर, ये फेंट अबोली कलर है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये कलर कितना अलग है और ऐसे कह सकते हैं इसका सीड्स है, लेकिन नहीं, ये देखिए ये ऑरेंज कलर है, यानी कैमरे में इतना ऑरेंज नहीं दिख रहा है लेकिन रियल में बहुत ही ऑरेंज है। और ये मेरे निशिगंधा है ट्यूबरोज, तो ये मैंने देखिए जैसे double pulp, double petal pink, single petal pink और येलो और वाइट डबल पेटल, ऐसे ये सारे मैंने बुलाए थे सीड्स अर्बन गार्डन से। और यहाँ पे सारी एमरिलिस लिली और ये निशिगंधा के जो मैंने आपके साथ रिपोर्ट किया था इन सारे बल्ब को, ये पिंक कलर की है। यहाँ पे वाइट और येलो और पिंक जो देसी मिलती है वही सारी रेन लिलीज है। और ये लैंटाना के प्लांट भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। और ये विंका, तो इनकी ज़्यादा मुझे केयर नहीं हो रही है मुझसे। और यहाँ पे देखिए इस तरह से ये व्यू दिखता है पूरा। अभी सारे प्लांट एक ही जगह पे, एक ही छत के नीचे आप देख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने रखे हैं क्योंकि मेरे यहाँ जैसे मैंने कहा था कि कंस्ट्रक्शन का काम शुरू है तो मुझे यानी प्लांट ज़्यादा लगाने की भी अभी जगह नहीं है और जो है उन्हीं के ऐसे तैसे रखे हैं। तो अभी कितने महीने लगेंगे ये पता नहीं, उन्होंने तो कहा था दो तीन महीने लगेंगे। तो देखते हैं कितने महीने लगते हैं क्योंकि अभी आ, समर का मैं यानी सॉरी अभी बारिश शुरू हो जाएगी, फिर इन सारे इसको पौधों को एक ही जगह पर तो अभी तो फ़िलहाल कुछ भी मेरा मैंने कुछ भी ऐसा यानी ये नहीं किया है कि गार्डन को किस तरह से अभी सेट करूँगी। तो देखिए यहाँ से सिर्फ यहाँ से एक रास्ता रखा है जाने के लिए, आने जाने के लिए, पानी डालने के लिए और ये सारे प्लांट एक ही जगह पे मैंने ऐसे रख दिए हैं। तो इसलिए आजकल वीडियो थोड़ी कम आ रही है। बाकी जैसे ही ये पूरा मेरा गार्डन सेट हो जाता है तो फिर से हम यानी मैं आपके साथ ऐसे ही अपने नए नए वीडियोस लेकर मिलती रहूँगी। और ये रेन लिली देखिए ये बीच में ऐसे रखी है, इसे धूप भी लगती है और सुबह की धूप लगती है क्योंकि इन्हें धूप की ज़्यादा यानी ज़रूरत होती है। तो 11 या 12 बजे तक आप रेन लिली को धूप दे सकते हो। और यहाँ पे सारे विंकाज के छोटे छोटे प्लांट और ये भी देखिए बहुत ही प्यारा कलर किया है और ये पूजा के लिए थोड़े से फूल तोड़ लिए हैं मैंने। तो इस तरह से ये मेरा गार्डन है। अभी तो कुछ ख़ास नहीं है इसमें दिखाने के लिए, लेकिन जैसा भी है आपके सामने है। और ये देखिए ये मेरा पूरा कंस्ट्रक्शन अभी चल रहा है। यहाँ पे एक बड़ा सा हॉल बना रही हूँ, तो इस वजह से कुछ वक्त नहीं मिल रहा है और वक्त भी मिलता है तो मैं ऊपर आ नहीं पा रही हूँ। तो इस तरह से ये सारे प्लांट हैं, ये विंका के प्लांट। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपकी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.